नमस्कार, आज हम अम्बोली पुलीस चॉकिपर हैं, यहां पर एक विशेश खटना हुई है, और वो खटना ये है कि आज अम्बोली पुलीस ने राखी साबंद को गिरफतार किया, कुछ देर में मैजिस्ट्रेट पोट में उसे पेश किया जाएगा, मैंने 8 नवेंबर 2022 के दिर राखी साबंद के खिलाव यहां इस पुलीस चॉकी में एक शिकायद दर्ज की, जिसके आधार पर पुलीस ने फायार दर्ज की थी उसी दिर. मैं आज धन्यवाद देती हूँ, मंबुली पुलीस को, जो उन्होंने राखी साबंद की गिरफतारी करके, यह सिद्ध किया है कि कोई भी कानून की गिरफत से बच नहीं सकता, चाहे वो कॉमन मैन हो या सेलेप्रिटी क्यों नहीं हो. आपको बता दू कि राखी साबंद ने मीडिया को बुला बुला कर मेरे कथित, वस्तरहीन, प्रुष्य, फोटोज, वीडियोज दिखाए और बेभुनियाद बातें कहीं, जैसे कि ये कहा कि मैं अलीबाग के किसी रेसॉर्ट में रंगे हाथ पकड़ी गए थी वैश्या विवसाई में. अंबुली पुलीस ने अलीबाग पुलीस से संपर्ख बनाकर ये पता लगाया कि अलीबाग पुलीस ने आज तक शेर्लिन चोपरा के खिलाफ इस सरह कि कोई F.I.R. दर्ज नहीं थी. बाद ये है कि क्यूं राखी सावंत जैसी लड़कियां दूसरी महिलाओं पर कीचर उचालती हैं? क्या हमारे देश का संविधान हमें ये हक देता है कि हम दूसरी महिलाओं की इज़त की धज्या उड़ा दे? आईटी 67 एक्ट ये कहता है कि कोई भी किसी भी महिला के अबजेक्शनबल वस्रहीन फोटोज वीडियोज किसी भी पब्लिक प्लाटफॉर्म पर नहीं दिखा सकता है. प्राकी सावंत ने क्या किया? मीडिया को बुला बुला कर आओ आओ, आप आओ, आप आओ, आप आओ, आप भी आओ, ये देखो, ये देखो, ये देखो, शेलिंच योप्रा का न्यूड फोटो, शेलिंच योप्रा का वस्रहीन वीडियो, आप भी आओ, आप भी आओ, ये आपने मीडिया को गलत जानकारी दी अरे आपके साथ मेरी लड़ाई कभी नहीं थी मेरी लड़ाई यौन शोशन के खिलाफ है यौन शोशन करने वालों के खिलाफ है जब जब मैं साजित खान के खिलाफ आवाज उठाती हूँ जब जब मैं राज कुंद्रा के खिलाफ आवाज उठाती हूँ, वो उनकी डॉमी बनकर आ जाती है बीच में, कहती है नहीं, मेरे भाईयों के खिलाफ कुछ अब शब्द मत कहना, अरे आपको इतने ही दिक्कत होती है, तो आप जाओ ना, आप पुली सेशन में जाओ, आप कि उन्लोगों ने किया क्या कांड किये है, साजित खान के खिलाफ कितनी महिलाओं था pewno कि आपको यह पता। ऐसा ise कि अबद मैंने खिलाफ की है। मेरे अलावा कई महिलाओं था में साजित यह पुलीस तहए करेगी, पुलीस छानबीन करेगी, पुलीस तहकिकात करेगी, ना कि आरोपी के भाई बहन, ये बात हमें समझना चाहिए. जी. जी. अगर वो हाई को पर अप्रोच करेंगे, तो हमारी लीगल टीप उसको अपोस करेंगे. अज की आरेस्ट होना से? अज की आरेस्ट होनी है? अज की आरेस्ट हुए, उसे बहुत जल्द माजिस्ट्रेट कोट ले जाया जाएगा, जहां पर वो रेगुलर बें के लिए याचिका दायर कर सकती है. मैं इश्वर से प्रार्तना करती हूँ कि राखी सावंत को जुडिशल कासड़ी हो, उसे कम से कम, 14 दिनों के लिए, 14 दिनों के लिए उसे जुडिशल कोट में रखा जाए, जील के सलाखों के पीछे बंद रखा जाए, ताकि उसके समर्थकों को अच्छी तरह ये बात सलमान खान के साथ कोई भी खिलवार्द नहीं कर सकता है, सलमान खान अच्छी तरह सुन ले, इनको भाई, इनको बहन मानते है, ये उनको भाई मानती है, हाँ, आप किम रीचिये, सलमान खान जी, कोई भी इस देश के सलमान खान के साथ खिलवार्द नहीं कर सकता है, आप यहीं नहीं कर सकते, मैं नहीं कर सकते हैं। मैं aż 14 इंटी मिया दुम होता ही 14 ले लिए 16 ले वही हैं। खुर्टी 切नियों देकिंटी में खिरंटीlla द्सट्पी है? ₹ यह यही है